सब्सक्राइब कीजिए DD KI PATHSHALA चैनल को और दबाइए बेल आइकन को ताकि आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से नई वीडियो की जानकारी मिलती रहे। हेलो माय डियर स्टूडेंट, आज हम English reader flight class 9 unit 1 environment reading a the jamun tree का Question answer जानेंगे। आप देख रहे हैं DD KI PATHSHALA, मैं हूं आपका गुरुजी दानेश्वर ध्रुव जी। तो चलो करते हैं क्वेश्चन का आंसर बनाना शुरू जी। तो चलो आ जाओ भाई, class 9 The Jamun Tree का Question answer बनाना प्रारंभ करते हैं। कंप्रीहेंशन है ना, इसमें क्वेश्चन 1 दिया गया है, देखो आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, अर्थात निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। इसमें पहला क्वेश्चन है, देखो describe the jamun tree in at least 5 sentences, अर्थात जामुन के पेड़ के बारे में, जामुन के पेड़ के बारे में 5 वाक्यों में वर्णन कीजिए। डिस्क्राइब करना है, 5 वाक्य लिखना है इसमें, है ना। तो आंसर बनाना प्रारंभ करते हैं। The jamun tree has following characteristic, अर्थात जामुन पेड़ की निम्नलिखित विशेषताएं हैं। The jamun tree stand tall and stately, जामुन का पेड़ सीधा खड़ा रहता है, है ना। With dark green leaves and trailing branches, अर्थात जामुन का पेड़ सीधा खड़ा तथा उसके पत्तियां का रंग, उसके पत्तियों का रंग हरा एवं उसकी शाखाएं घूमने एवं लहराने वाले थे। ये हम लेसन के आधार पर थे का यूज कर रहे हैं, है ना। और सेंटेंस लिखते हैं, the jamun tree was a source of joy to the children, जामुन पेड़ बच्चों के खुशी का एक माध्यम था, है ना, सोर्स था। The jamun tree was home to many creatures including hawk, kite, sparrow and etc. जामुन का पेड़ कई प्राणियों के लिए घर था, जैसे बाज, चील, गौरैया, चींटी आदि। Jamun tree provided sweet syrupy, अर्थात रसदार फ्रूट्स। जामुन का पेड़ मीठा और रसीले फल देने वाला पेड़ था। तो इस तरह से क्या हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर हो गया। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 2 को, है ना। What are the option Ricky, Jonak, Mompi and Tinky, है ना। Thought for getting wood for Mejhi, किन किन विकल्पों से रिकी, जोनाक, मोम्पी और टिंकी ने मेझी के लिए लकड़ी इकट्ठा करने की सोची थी, क्या सोचा था वो लिखना है आंसर में। तो आंसर बनेगा, देखो the options Ricky, Jonak, Mompi and Tinky thought for Mejhi was initially gathering small pieces of woods fallen from the trees. सर्वप्रथम रिकी, जोराक, मोनपी और टिंकी ने विकल्प के तौर पर छोटे-छोटे लकड़ी जो पेड़ से गिरते हैं उन्हें इकट्ठा करने का सोचा था। But later when they wanted big मेजी they decided to cut the jamun tree. परंतु बाद में उन्होंने जब बड़ी सी मेजी बनाने का सोचा तो उन्होंने जामुन के पेड़ को काटने की बात सोची थी। तो ये इस, इस तरह से ये क्या हो गया आपका क्वेश्चन नंबर टू का आंसर हो जाता है। अब देखते हैं question three, what changed Ricky's enthusiasm for cutting the jamun tree. Jamun tree Ricky का जामुन पेड़ काटने की तीव्र इच्छा कब बदल गई? जो उत्साह था, है ना, इंथुसियाज्म जो था वो कब बदल गया? तो आंसर लिखेंगे, when Ricky climbed on one of the top branches he saw nest and two young hawk kites. जब रिकी पेड़ के सबसे ऊपर शाखा पर चढ़ा तो उसने देखा कि वहां एक घोंसला था जिसमें दो छोटे बाज चील के बच्चे थे। A hole which was home for squirrel and the tree was house for many more creatures. एक छोटा सा गड्ढा, अर्थात गड्ढा था पेड़ में, खोखला था, जिसमें गिलहरी रहता था और वह पेड़ कई और जीव जंतुओं का घर भी था। So he realize that cutting tree will make them homeless. तो उसे एहसास हुआ, है ना, रियलाइज की हुआ कि पेड़ काटने पर कई प्राणी बेघर हो जाएंगे। तो इस तरह से ये क्या हो गया आपका क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर बन जाता है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन फोर पर। What are the good things they had been getting from the jamun tree. क्या अच्छी वस्तु उन लोगों को जामुन के पेड़ से मिली थी? तो क्या वह अच्छी चीज़ें थी जो पेड़ से मिली थी, उसको हमें आंसर में लिखना है। तो आंसर बनेगा jamun tree provided fruits, shadow, was home to dozens of creatures including ants, hawks, sparrows. अर्थात जामुन के पेड़ से फल, छांव, छाया और कई दर्जन प्राणियों के लिए जैसे चींटी, बाज, गौरैया के लिए उनकी आवश्यकताओं को उपलब्ध कराता था। It was not only home of these creatures but provided food to them. जामुन का पेड़ न कि उन प्राणियों के लिए भोजन उपलब्ध कराता था, अपितु घर भी था। क्या था? घर भी था। Jamun tree also was a recreation place for five friends because from there they used to see the beauty of place.
जामुन का पेड़ उन पांच दोस्तों के लिए मनोरंजन का स्थान ही नहीं, साथ ही साथ वे उस पर चढ़कर दूर के सुंदरता को देखते थे। एट द एंड, अंत में, है ना, at the end when Ricky climbed to cut the tree he realised all this things, so jamun tree acted as a teacher. तो अंत में जब रिकी पेड़ को काटने के लिए ऊपर चढ़ा तो उसने इन बातों का एहसास हुआ, इसलिए जामुन का पेड़ एक शिक्षक की तरह सीख दिया। इन लोगों को शिक्षक की तरह क्या दिया, सीख दिया। तो इस तरह से ये बन जाता है आपका क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पर। Why did Ricky, Jonak, Mompi and Tinky wanted to have a big mejhi? क्यों रिकी, जोनाक, मोनपी और टिंकी एक बड़ी सी मेझी चाहते थे? तो आंसर बनेगा इसका, Ricky, Jonak, Mompi and Tinky wanted to have a big mejhi because, क्योंकि, है ना, they wanted to envy all their friends in the neighbourhood. अर्थात रिंकी, जोनाक, मोनपी और टिंकी ने एक बड़ी सी मेझी बनानी चाहिए क्योंकि वे अपने पड़ोसी दोस्तों को ईर्ष्या से जलाना चाहते थे, है ना, जले वो हमसे, ये चाहते थे, इसलिए बड़ा बड़ा मेझी बनाना चाहते थे। तो इस तरह से ये क्या हो गया आपका क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर हो गया। अब जानते हैं question number six, have you ever attempted to cut a tree? If yes, how did you feel while cutting the tree? क्या तुमने कभी किसी पेड़ को काटने की कोशिश की है? यदि हाँ तो तुमने पेड़ काटते समय कैसा महसूस किया? तो आंसर बनेगा नो, मतलब कभी पेड़ नहीं काटे, है ना। No, I have never attempted to cut tree and also suggest others not to cut them because trees are nature and they always bless us with oxygen, fruits, woods, etc. नहीं, मैंने कभी भी पेड़ को काटने की कोशिश नहीं की है और मैं दूसरों को सुझाव देते हूँ, देता हूँ कि वे भी पेड़ ना काटे, क्योंकि पेड़ ही प्रकृति है और वे हमें वायु, ऑक्सीजन, फ्रेश एयर देते हैं, फल, लकड़ी आदि से वरदान के तौर पर हमें देते हैं। तो ये क्या हो गया आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर बन जाएगा।
अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पर। Do you think it is good to cut a tree for the sake of a festival? Give reasons for your opinion. क्या आप सोचते हैं कि त्यौहार मनाने के लिए पेड़ों को काटना उचित है? अपने विचारों के कारण देवी, आपका जो विचार है उसका कारण भी बताना है। आंसर बनाएं। No, I don't think cutting tree is good for any sake even if it is festival. Trees are necessary for climate and environment and damaging trees will damage our livelihoods. नहीं, मैं नहीं सोचता हूँ कि पेड़ काटना अच्छी बात नहीं है, है ना। मैं नहीं सोचता कि पेड़ काटना अच्छी बात है, तो अच्छी बात नहीं है ये, है ना। चाहे वह त्यौहार ही क्यों ना हो, पेड़ को नुकसान पहुंचाने पर हमारा आवश्यक मौसम और पर्यावरण प्रभावित होगा तथा ये हमारे जीवन धारा को प्रभावित करेगा। तो ये क्या हो गया आपका क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर हो गया। चलो आ जाते हैं क्वेश्चन टू पर। पहला वाला था आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, ये सेकंड है ना, कंप्लीट द फॉलोइंग टेबल। तो इसमें देखो कॉलम दिया गया है, तीन कॉलम। पहला कॉलम में देखो दिया गया है visitor to the jamun tree, जो जामुन के पेड़ पर कौन कौन आते हैं वो है। सेकंड दिया है देखो नेम, तो उन जानवरों के नाम, क्रीचर के नाम लिखना जो जो आते हैं, और डिस्क्रिप्शन ऑफ एक्टिविटीज़, जो विवरण डिस्क्रिप्शन भी है ना, एक्टिविटीज़ क्रियाकलाप, आकर क्या क्या कार्य करते हैं, क्रियाकलाप करते हैं, उसको लिखना है। तो पहला एनिमल दिया है देखो, तो एनिमल्स में आता है स्क्वायरल्स, है ना। अब स्क्वायरल्स किस में लिखना है, सेकंड वाले में हो गया। अब डिस्क्रिप्शन में लिखेंगे प्लेइंग ऑन द ब्रांचेस, जो शाखाओं पर वो क्या करते हैं, खेलते हैं, है ना। और क्या करते हैं, ईटिंग फ्रूट्स, और फल को खाते हैं। कौन, स्क्वायरल। यह हो जाएगा पहला। सेकंड दिया देखो बर्ड्स दिया है, किसमें, विजिटर्स में। तो बर्ड्स पक्षियाँ जो है, कौन कौन से पक्षी आते हैं, हॉक्स एंड स्पैरो आते हैं, हॉक काइट स्पैरो आते हैं, है ना। तो ये लिख देंगे। और एक्टिविटीज़ में लिखेंगे बिल्ड देयर नेस्ट, जो चिड़िया है वो अपना घोंसला बनाती है, एंड हैचेस इट्स एग्स, ये आ जाएगा कौन से वाले में, डिस्क्रिप्शन वाले में। अब लास्ट आ जाओ, इंसेक्ट्स कीड़े, है ना। तो ये पहले वाले में लिख देंगे, नेम वाले में लिखेंगे एंड्स एंड हनी बी, है ना, चींटी और मधुमक्खी। अब कौन से क्रियाकलाप करते हैं, एक्टिविटीज़ करते हैं, तो सकिंग जूस, जूस को क्या करते हैं, चूसते हैं, अर्थात जूस पीते हैं, रस पीते हैं। फॉर नेक्टर, नेक्टर मीन्स होता है अमृत, ठीक है। तो ये बन जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर टू का आंसर।
अब आ जाते हैं question three, work in group and discuss this questions and then write your answer individually. अर्थात समूह में कार्य करें और इन प्रश्नों का, इन प्रश्नों पर चर्चा करें, फिर अपना उत्तर अलग-अलग लिखें। इंडिविजुअल लिखना है, व्यक्तिगत तौर पर अलग-अलग लिखेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन वन दिया देखो, give reasons for not cutting a tree. पेड़ न काटने के कारण बताइए, पेड़ क्यों नहीं काटोगे वो कारण बताओ। तो आंसर बनेगा देखो, trees are important for our life and also for environment, so we should not cut trees. पेड़ हमारे जीवन के लिए और पर्यावरण के लिए महत्वपूर्ण है, इसलिए हमें पेड़ नहीं काटने चाहिए। ये बन जाएगा पहला का आंसर, ठीक है। सेकंड में देखते हैं, give reasons why trees are cut. वृक्षों को काटे जाने के कारण बताइए, क्यों काटे जाते हैं वृक्ष। तो आंसर बनाएंगे, है ना, trees are cut for firewood, making dwellings, furniture, ETC इत्यादि, है ना। जलाऊ लकड़ी के लिए तथा पेड़ों, जलाऊ लकड़ी के लिए तथा घरों में फर्नीचर के लिए पेड़ों को काटा जाता है, ये करते हैं, है ना। मेकिंग ड्वेलिंग फर्नीचर, घरों में फर्नीचर के लिए पेड़ों को क्या किया जाता है, काटा जाता है। ये सेकंड का आंसर बन जाएगा। तीसरा क्वेश्चन देखते हैं, do you think the trees that do not give fruits should be cut. क्या आपको लगता है कि फल देने वाले पेड़ों को काटा जाना चाहिए? जो फल नहीं दे रहा है पेड़ उसको काटा जाना चाहिए, तो बताइए आप। तो आंसर बनेगा no, I don't think the trees that do not give fruits should be cut because they gives us oxygen, fresh air देता है, है ना, and rain and also increases water level underground. नहीं, मुझे नहीं लगता है कि जो पेड़ फल नहीं देते उन्हें काटा जाना चाहिए, क्योंकि वे हमें ऑक्सीजन, फ्रेश एयर, ताज़ा हवा, ताज़ी हवा और बारिश देते हैं, और ज़मीन के नीचे जल स्तर को भी बढ़ाता है, वाटर लेवल को क्या करता है, बढ़ाता है। तो ये क्या हो गया आपका क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर हो गया। अब फोर पॉइंट का आंसर देख, क्वेश्चन पहले देख लेते हैं। Do human beings alone have rights over the trees, discuss, है ना। क्या केवल मनुष्यों का ही वृक्षों पर अधिकार है, चर्चा करें। तो उत्तर देखते हैं, no, Human beings alone does not have rights over the trees, but all the insects, birds and animals also have right on it. Those are present in nature. नहीं, केवल मनुष्यों का ही वृक्षों पर अधिकार नहीं है, बल्कि कीड़ों, पक्षियों और जानवरों का भी उस पर अधिकार है, जो प्रकृति में मौजूद है, जो प्रकृति में विद्यमान है, उसका भी अधिकार है। तो इस तरह से ये क्या हो गया, क्वेश्चन फोर का आंसर बन जाता है। साथ ही क्वेश्चन थ्री का ये फोर पॉइंट का आंसर, चारों पॉइंट का आंसर जो है बन जाता है। अब आ जाते हैं वोकैबुलरी में, शब्दकोश में। इसमें क्वेश्चन दिया गया, देखो, tick the most appropriate meaning for each of the following words in bold. Bold mean जो गाढ़ा में है ना, वो है ना। निम्नलिखित में से प्रत्येक शब्द के लिए सबसे उपयुक्त अर्थ लिखिए जो मोटे अक्षरों में चिन्हांकित है, अर्थात बोल्ड में चिन्हांकित है, उसका उपयुक्त क्या लिखना है, अर्थ लिखना है, है ना। तो देखते हैं, पहला पॉइंट दिया गया है, Mompi and Tinki were enthusiastic about cutting the jamun tree. जामुन पेड़ को काटने के लिए मोम्पी और टिंकी उत्साहित थे, है ना, इंथुसियास्टिक थे। तो चार वर्ड दिया है ए बी सी डी। देखो इसमें लिखा है फैसिनेटेड, बी दिया है एक्साइटेड, सी दिया है क्रेजी और डी दिया है डिलाइट। तो इसमें से जो उचित वर्ड है इंथुसियाज्म का पर्याय है जो अर्थ बताता है, तो ये बन जाएगा आंसर बी, एक्साइटेड, उत्साह, उत्साह थे, तो ये है ना। सेकंड पॉइंट देखते हैं, they marvelled at the discipline with which ants toiled. वे उस अनुशासन से चकित थे जिसके साथ चींटी, जो चींटियां था, है ना, मेहनत करती है, जो मेहनत करती है चींटी, कौन से डिसिप्लिन के साथ। अब बोल्ड में क्या है, मार्वल्ड दिया है देखो, तो इससे रिलेटेड अर्थ निकलेगा, उस वर्ड को चुनेंगे। ए दिया देखो वेयर कोरियस, बी दिया है बी कैम थॉटफुल, सी दिया है मॉक्ड और डी दिया है वंडरफुल, है ना। तो चकित, किसका चकित, तो आंसर क्या बनेगा, वंडर्ड, चकित थे, है ना। सी देखते हैं, Jonak said it is obvious that we can not cut the tree. जोनक ने क्या कहा कि यह स्पष्ट है कि पेड़ नहीं काट सकते, स्पष्ट, ऑब्वियस। तो स्पष्ट वर्ड इसमें देखना है। ए दिया है ट्रू, बी दिया है वेल नोन, सी दिया है क्लियर और डी दिया है पॉसिबल। तो सी आंसर इसका बनेगा क्लियर, स्पष्ट। तो इस तरह से क्या हो गया आपका वोकैबुलरी का क्वेश्चन का आंसर समाप्त होता है। और साथ ही इस लेसन का Question answer भी यहीं पर समाप्त करते हैं। आशा करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और अधिक वीडियो लेसन की जानकारी के लिए हमारे चैनल DD KI PATHSHALA को सब्सक्राइब कीजिए और दबा दीजिए बेल आइकन को। बेल आइकन दबाओगे तभी आपको नोटिफिकेशन मिलेगा कि नया वीडियो डल चुका है। तो इस तरह से आज का क्लास हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत।